हेलो, नमस्कार, जय हिंद। सबसे पहले तो dron GS research center की तरफ से सभी देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएँ और बधाई। हम लोग समझते हैं, हम लोग इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे कि गणतंत्र दिवस अर्थात republic day क्यों मनाया जाता है, इसका मनाने का कारण क्या है। संविधान जब बनकर तैयार हो गया था 1950 में, नवंबर उन्नीस सौ उनचास में, तो उसे जनवरी 1950 में क्यों लागू किया गया था, क्यों दो महीने लेट से लागू किया गया था, इसके बारे में सब कुछ समझने के प्रयास करेंगे। तो कृपया वीडियो में बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो ज़रूर कर लीजिएगा। देखिए, इसके बारे में ऐतिहासिक दृष्टिकोण के बारे में थोड़ा सा ऐतिहासिक रूप से अगर इस पर नज़र डालें, ऐतिहासिक दृष्टिकोण, तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को देश को आज़ादी मिल गई थी। 15 अगस्त को उन्नीस सौ सैंतालीस को देश आज़ाद हो गया था। उसके बाद अब <clears throat> 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ड्राफ्टिंग कमेटी, ड्राफ्टिंग यानी कि प्रारूप समिति, प्रारूप समिति के द्वारा संविधान का निर्माण प्रारूप बनाने का, संविधान के प्रारूप का निर्माण बनाने का, यानी कि संविधान के प्रारूप यानी कि संविधान का ढांचा बनाने का कार्यक्रम पेश किया गया, जिसके अगस्त, जिसके 30 अगस्त को अगले दिन ही यानी कि 30 अगस्त को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को इसका अध्यक्ष बना दिया गया, यानी ड्राफ्टिंग कमेटी अर्थात प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। इसमें सदस्यों की संख्या, इस समिति में सदस्यों की संख्या कितनी थी, तो इस समय समिति में सदस्यों की संख्या सात थी। इसमें से के एम मुंशी एकमात्र ऐसे सदस्य थे जो इंडियन नेशनल कांग्रेस अर्थात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के भी सदस्य थे। ये कई बार पूछा जाता है। तो 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ड्राफ्टिंग करीब प्रारूप समिति का निर्माण हुआ था। अगले दिन ही यानी कि 30 अगस्त को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का इसका अध्यक्ष बना दिया गया था। 4 नवंबर को इस समिति ने अपनी रिपोर्ट दी थी, इस समिति ने, और 24 जनवरी 1950, 24 जनवरी 1950 को 308 सदस्यों ने इस पर हस्ताक्षर कर दिया था। तो इस संविधान पर 308 सदस्यों ने हस्ताक्षर किया था, जो उस समय संविधान दो रूपों में था। इसके दो प्रतियों पर हस्ताक्षर किया गया था, एक प्रति हिंदी में थी और एक इंग्लिश अंग्रेजी में प्रति थी, इंग्लिश में। तो दो प्रतियों पर हस्ताक्षर किया गया था, दो प्रति बनकर तैयार हुई थी, एक हिंदी में, हिंदी भाषा में और एक इंग्लिश भाषा में। दोनों प्रतियां जो है कि हस्तलिखित थी, हाथ से लिखी हुई थी, तो उस समय हाथ से ही लिखी हुई थी दोनों प्रतियां। दरअसल इसका बैकग्राउंड कैबिनेट मिशन से आता है, यानी कि संविधान का निर्माण जो है, संविधान निर्माण होने का कार्य, संविधान का निर्माण प्रारंभ होने का कार्य कैबिनेट मिशन से आता है। इंग्लैंड के प्रधानमंत्री के जिस प्रकार से भारत में कैबिनेट मंत्री होते हैं, कैबिनेट प्रकार के मंत्री होते हैं, उसी प्रकार से इंग्लैंड के प्रधानमंत्री के जो कैबिनेट, तीन कैबिनेट सचिव, तीन कैबिनेट मंत्री थे, उन तीन कैबिनेट मंत्रियों को इसके लिए भारत भेजा गया था, जिसे कैबिनेट मिशन कहा गया था, जो 1946 में भारत आया था और जिसके अध्यक्ष थे पैंथिक लॉरेंस, पैंथिक लॉरेंस अध्यक्ष थे। और उन्हीं ने उन्हीं की कैबिनेट वही कैबिनेट मिशन जो थी, कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर ही संविधान का निर्माण हुआ था, जिसमें तीन सौ नवासी सदस्य थे, three eighty nine, three eighty nine सदस्य थे। लेकिन ये अखंड भारत की बात है, अर्थात उस समय पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान, यानी कि पूर्वी पाकिस्तान का मतलब कि आज का बांग्लादेश और पश्चिमी पाकिस्तान का मतलब पाकिस्तान उस समय भारत में शामिल था, उस समय अलग नहीं हुआ था। लेकिन जब पूर्वी पाकिस्तान और पश्चिमी पाकिस्तान भारत से अलग हो गया, अर्थात भारत का जब विभाजन हुआ, तो तीन सौ नवासी सदस्य केवल दो सौ निन्यानवे सदस्य ही बचे थे, यानी कि इन सदस्यों की संख्या दो सौ निन्यानवे हो गई थी। हम लोग समझेंगे, हम लोग इतिहास में और पॉलिटी, इंडियन पॉलिटी में, इंडियन हिस्ट्री में नहीं जाएंगे, हम लोग समझेंगे, समझने की कोशिश करेंगे गणतंत्र दिवस के बारे में। गणतंत्र दिवस क्यों मनाया जाता है, इसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या है, इसका मनाने का प्रारूप क्या है, किस प्रकार से मनाया जाता है, इसके बारे में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। ये भारत का संविधान है, आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसका आयोजन स्थल कर्तव्य पथ पर होता है। कर्तव्य पथ, जिसे कर्तव्य पथ कहने से पहले और कर्तव्य पथ नाम होने से पहले इसका नाम था राजपथ, इसी का नाम था राजपथ पहले, और राजपथ होने से नाम पहले नाम था किंग्सवे, यानी कि 1950-60 के दशक में इसका नाम किंग्सवे हुआ करता था। बाद में इसका नाम राजपथ कर दिया गया और राजपथ से फिर इस समय इसका नाम कर्तव्य पथ हो गया है। वहीं पर आयोजन होता है। इसका आयोजन रक्षा मंत्रालय के द्वारा कराया जाता है। इसका आयोजन रक्षा मंत्रालय के द्वारा कराया जाता है। देखिए 1955 से, देखिए 1955 से राजपथ, जिसे कर्तव्य पथ और जिसे किंग्सवे, ये तीनों एक ही नाम है, तो राजपथ अथवा कर्तव्य पथ अथवा किंग्स पर ही अस्थायी रूप से गणतंत्र दिवस की परेड का आयोजन होता है। गणतंत्र दिवस का आयोजन यहीं पर होता है, किंग्सवे पर ही, अर्थात कर्तव्य पथ पर ही। लेकिन इससे पहले यानी कि 1955 से पहले 1950 और चौवन तक, 1950 से लेकर चौवन तक इसमें अलग अलग जगहों पर हुआ है। उन्नीस सौ इक्यावन में इरविन स्टेडियम में हुआ है, इरविन स्टेडियम में, जो इस समय अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम है। उन्नीस सौ बावन में किंग्सवे पर हुआ था, उन्नीस सौ तिरपन में लाल किला पर और उन्नीस सौ चौवन में रामलीला मैदान में, मैदान में इसका आयोजन किया गया था। उसके बाद 1955 से हमेशा कर्तव्य पथ पर ही होता रहा है, भले ही कर्तव्य पथ के नाम अलग अलग हो गए हों। परेड आयोजन जो है रक्षा मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। परेड का आयोजन रक्षा मंत्रालय के द्वारा कराया जाता है, जिसमें विभिन्न संगठनों द्वारा सहायता प्राप्त कराया जाता है। विभिन्न संगठन इसमें सहायता प्राप्त करते हैं, लेकिन इसका आयोजन रक्षा मंत्रालय के द्वारा ही किया जाता है। इसकी शुरुआत जो है राष्ट्रपति के आगमन से होती है, यानी कि राष्ट्रपति महोदय, महामहिम राष्ट्रपति महोदय आते हैं और उनके आगमन से ही आने पर राष्ट्रगान का शुरू हो, शुरू होता है। राष्ट्रगान शुरू होता है और राष्ट्रगान शुरू होता है और इक्कीस तोपों की सलामी दी जाती है। तो राष्ट्रपति के आग, आगमन पर राष्ट्रगान की शुरुआत होती है और इक्कीस तोपों की सलामी दी जाती है और उसी से शुरुआत होती है, उसी समय से परेड की शुरुआत हो जाती है। जब ये इक्कीस तोपों की सलामी दी जाती है तो ये इक्कीस तोपें तो होती है, लेकिन वो तोपें दागी नहीं जाती, उन तोपों को दागी नहीं जाती है, उन तोपों को केवल दिखाने के लिए होता है। अलग प्रकार की सात तोपें होती हैं, सात तोपें जो होती हैं अलग प्रकार की होती हैं, अलग सात तोपें होती हैं जिन्हें पांडर्स ट्वेंटी फाइव पांडर्स बोलते हैं। ट्वेंटी फाइव पांडर्स, इन सात तोपों को ट्वेंटी फाइव पांडर्स बोलते हैं और इन्हीं तोपों से फायरिंग की जाती है, यही तोपें फायरिंग की जाती है, क्योंकि इक्कीस तोपों की सलामी करनी है और सात तोपों से फायरिंग कराया जा रहा है अलग प्रकार से, तो इन्हें तीन बार कराना पड़ेगा, इन्हें तीन बार कराना पड़ेगा। इसलिए ये पांडर्स प्रकार की तोपें जो है तीन बार फायरिंग कराई जाती है, प्रत्येक तोप को तीन बार फायरिंग कराई जाती है, जिससे इक्कीस तोप हो जाता है, तो इक्कीस तोपों की सलामी दी जाती है। ये तोपें जो है इक्कीस तोपें उन्नीस सौ बयालीस में बनाई गई थी। ये पांडर्स तोपें जो है उन्नीस सौ बयालीस में बनाई गई थी। ये तोपें जो है राष्ट्रगान के साथ साथ चलती हैं और राष्ट्रगान की धुन पर ही ये काम करती हैं। जिस प्रकार से राष्ट्रगान चलता है, प्ले होता है, तो राष्ट्रगान के धुन पर ही ये तोप तोपें दागी जाती हैं, ये तोपें फायरिंग की जाती है। पहली फायरिंग जो है तुरंत राष्ट्रगान की शुरुआत में ही होती है, जो ही जब राष्ट्रगान शुरू होता है उसी समय पहली फायरिंग हो जाती है। और अंतिम फायरिंग जो होती है यानी कि इक्कीसवीं फायरिंग राष्ट्रगान के अंत में होता है, यानी कि जो ही राष्ट्रगान खत्म होता है, यानी कि बावन सेकंड में खत्म होता है तो बावन सेकंड पर ये अंतिम तोप की फायरिंग होती है। इसमें भाग लेने वाले सभी लोग जो हैं रात तीन बजे तक कर्तव्य पथ पर, जिसे राजपथ बोलें या कर्तव्य पथ बोलें या किंग्स वे बोलें, तो रात तीन बजे तक कर्तव्य पथ या राजपथ पर उपस्थित हो जाते हैं। भोर में तीन बजे तक कर्तव्य पथ पर उपस्थित हो जाते हैं और उससे पहले वो लोग कम से कम छह सौ घंटों तक का अभ्यास करके आए होते हैं। ये अभ्यास जो है जुलाई मंथ से ही शुरू हो जाती है, जुलाई अगस्त से, यानी कि 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस खत्म होने के बाद ही ये अभ्यास शुरू कर दी जाती है। स्वतंत्र गणतंत्र दिवस के लिए 26 जनवरी के लिए अभ्यास शुरू कर दी जाती है और उसी दिन से लगभग छः महीने तक अभ्यास चलता रहता है और ये अभ्यास छः महीने तक चलकर लगभग 600 घंटों से अधिक का अभ्यास कर लिए होते हैं और बिल्कुल निपुण हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ आते हैं, परेड में शामिल होते हैं। सैन्य शक्ति दिखाने के दिखाने वाले सभी टैंकों, यानी कि भारत की अपनी जो भी सैन्य शक्ति दिखाने के लिए जो भी पावरफुल टैंक इत्यादि हैं, जिससे पता चले, दुनिया को पता चले कि भारत की सैन्य शक्ति क्या है, तो सैन्य शक्ति दिखाने वाले टैंकों, बख्तबंद वाहनों और आधुनिक उपकरणों के लिए इंडिया गेट के परिसर में एक शिविर का आयोजन किया जाता है। इंडिया गेट के परिसर में वहीं पर शिविर का आयोजन किया जाता है। प्रत्येक तोप की जांच प्रक्रिया व सफेदी का काम दस चरणों में होता है। प्रत्येक तोप में किस प्रकार की उसकी फायरिंग हो पाएगी, नहीं हो पाएगी, उसमें क्या फायरिंग करना है, नहीं करना इत्यादि सब कुछ की जांच, उसमें क्या खराबी क्या नहीं है, किस प्रकार की उसमें समस्या है अथवा नहीं है, अच्छा है अथवा नहीं है, इस प्रकार की सभी प्रकार की जांच लगभग दस चरणों में होती है। एक दो चरणों में नहीं, दस चरणों में होती है इनकी जांच। रिहर्सल के लिए यानी कि अभ्यास के लिए बारह किलोमीटर की दूरी तय की जाती है। यानी कि अभ्यास करने के लिए लगभग जो टीमें होती हैं अभ्यास करने वाली, वो लगभग 12 किलोमीटर की दूरी तय करती है, लेकिन गणतंत्र दिवस के दिन केवल 9 किलोमीटर की दूरी तय करती हैं। और ये जो दो बारह किलोमीटर और 9 किलोमीटर के बीच की दूरी है, इसी दूरी को बोलते हैं रिपब्लिक डिस्टेंस। इसी दूरी को रिपब्लिक डिस्टेंस बोलते हैं, रिपब्लिक डिस्टेंस। तो रिपब्लिक डिस्टेंस को यानी कि तीन किलोमीटर का होता है। न्यायाधीश जो होते हैं 200 अंकों में मूल्यांकन करते हैं, यानी कि जब ये परेड होता है, परेड चलता है कर्तव्य पथ पर, परेड जब होता है तो दोनों साइड में यानी कि अलग अलग साइड में रास्ते भर में न्यायाधीश बैठे होते हैं, यानी कि उसको जज करने के लिए कौन अच्छा कर परेड कर पा रहा है, कौन सी टीम अच्छे नहीं कर पा रही है, कौन सबसे अच्छा कर पा रहा है, इसको जज करने के लिए बहुत सारे न्यायाधीश सुरक्षा के साथ तथा व्यवस्था के साथ वहाँ बैठे होते हैं और इस पर देख रेख करते हैं तथा उनके पास 200 अंश का मार्क होता है, 200 अंश का मार्क होता है और 200 अंश में से हर टीम को जितना देना होता है उनके परफॉर्मेंस के आधार पर उनको मार्क दिया जाता है। उसके बाद उनके उनके द्वारा प्राप्त मार्क के आधार पर खिताब दिया जाता है, जो सबसे अधिक मार्क प्राप्त करता है, सबसे अधिक नंबर प्राप्त करता है, उसको सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग ग्रुप, सर्वश्रेष्ठ मार्चिंग ग्रुप का खिताब दिया जाता है। ये आप देख सकते हैं, ये है तोपें, ये तोपें हैं, इस प्रकार की एक तोपों की सलामी दी जाएगी। आप तोपों को देख रहे हैं, आपके सामने है ये। ये परेड है जो उत्तराखंड का परेड है, उत्तराखंड का मार्च निकल रहा है। तो उत्तराखंड राज्य का अलग अलग राज्यों का मार्च होता है, अलग अलग मंत्रालयों का भी होता है। हमने अभी बताया कौन कौन सा राज्य 2024 में है। तो ये उत्तराखंड का पिछले साल का उत्तराखंड का ये मार्च है। परेड में जवान व हथियार के चार स्तरों पर जांच होती है। सभी टैंकों, युद्ध मिसाइलों इत्यादि का जांच जो होती है। झांकियों की स्पीड जो है पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। झांकियों की स्पीड पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की होती है। ये देख रहे हैं उत्तर प्रदेश राज्य की झांकी है, उत्तर प्रदेश राज्य की झांकी चल रही है कर्तव्य पथ पर। ये पाँच किलोमीटर की स्पीड से चलेगी, यानी कि स्पीड लगभग नियर अबाउट पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की होगी, यानी कि ये बिल्कुल धीरे स्पीड है। धीरे स्पीड इसलिए किया जाता है ताकि जो देखने वाले लोग हैं अच्छे से उसका उसको देख सके, अच्छे से उसका लुत्फ उठा सके देख करके, इसलिए काफ़ी धीरे चलाया जाता है। पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से लगभग चलाया जाता है इसको। भाग लेने वाले सेना के जवान इंसास राइफलों से मार्च करते हैं, जबकि विशेष सुरक्षा बलों के जवान, विशेष सुरक्षा बलों के जवान टेवर राइफलों से मार्च करते हैं। इंसास राइफल जो है स्वदेशी राइफल्स है, जबकि टेवर राइफल्स जो है इजराइल्स में बने राइफल्स हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर है इंसास राइफल्स, और ये आपको दिख रहा होगा ये है टेवर राइफल्स, टेवर राइफल्स और ये इंसास राइफल्स। एक बार जो है कि परेड या करने में, यानी कि एक बार आयोजन मनाने में, यानी कि एक बार गणतंत्र दिवस मनाने में लगभग 300 से 400 करोड़ रुपए के खर्च होते हैं। यानी खर्च की बात करें तो लगभग 300 से 400 करोड़ रुपए का खर्च आता है एक बार आयोजन कराने में।
ये देख सकते हैं झांकी है, कर्तव्य पथ पर झांकी चल रही है, यानी कि परेड चल रहा है, कर्तव्य पथ पर झांकी चल रही है। ये झांकी उत्तर प्रदेश राज्य की है, यहाँ पे उत्तर प्रदेश लिखा हुआ है, ये प्रदेश, ये उत्तर प्रदेश राज्य की झांकी है। ये टैंक देख सकते हैं, आपके सामने ये टैंक है, टैंक जो है कि दिखाने के लिए परेड में जा रहा है, भारत की शक्ति दिखाने के लिए। फ्लाई पास्ट, फ्लाई पास्ट क्या है? ये फ्लाई पास्ट जो है इसकी जिम्मेदारी, फ्लाई पास्ट की जिम्मेदारी पश्चिमी वायुसेना कमान को दी जाती है, यानी कि फ्लाई पास्ट की जिम्मेदारी पश्चिमी वायुसेना यानी कि एयरफोर्स की कमान जो है पश्चिमी कमान को दी जाती है। क्योंकि एयरफोर्स आप जानते हैं कई भागों में बटा हुआ है, तो जो पश्चिमी कमान है उस पश्चिमी कमान को फ्लाई पास्ट की जिम्मेदारी, ये फ्लाई पास्ट का आप, आपके सामने फिगर है, ये आपके चित्र आपके सामने है, फ्लाई पोस्ट का ये चित्र है। आप देख रहे हैं कि फ्लाई पोस्ट से तिरंगा बनाने की कोशिश की जा रही है, फ्लाई पोस्ट से तिरंगा बनाने की कोशिश की जा रही है। ये में 41 विमानों की भागीदारी की जाती है, लगभग लगभग जो है 41 विमानों की भागीदारी फ्लाई पास्ट में होती है और फ्लाई पास्ट की जिम्मेदारी पश्चिमी वायुसेना विमान को दी जाती है। एक है एबाइड विथ मी, एक प्रकार का सॉन्ग है abide with me. Abide with me जो है ये महात्मा गांधी ने यानी कि राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के द्वारा बहुत ज़्यादा इसके इसको प्रशंसा, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी इसको बहुत ज़्यादा पसंद करते थे इस सॉन्ग को एबाइड विथ मी। इसलिए गणतंत्र दिवस के परेड में abide with abide with me song जो है चलाया जाता था, लेकिन अब इसे सरकार ने इसे रोक दिया है, इसे बंद कर दिया है, अब ये सॉन्ग नहीं चलाया जाता है। उसके बाद लास्ट में होता है बीटिंग रिट्रीट। सबसे लास्ट का स्टेज होता है बीटिंग रिट्रीट। बीटिंग रिट्रीट दरअसल तीसरे दिन होता है। दरअसल जो है कि गणतंत्र दिवस का आयोजन जो है 26 जनवरी को ही खत्म नहीं हो जाता है। 26 जनवरी को जब राष्ट्रपति महोदय का आगमन होता है उसी समय से इक्कीस तोपों की सलामी देकर राष्ट्रगान के साथ शुरू हो जाती है। उसके बाद 26 जनवरी को आयोजन चलता रहता है। उसके बाद 26 के बाद 27, 28, 29, 29 तारीख को ये एक और आयोजन होता है जिसे बोलते हैं बीटिंग रिट्रीट। उनतीस तारीख को एक और आयोजन होता है जिसे बोलते हैं बीटिंग रिट्रीट। ये गणतंत्र दिवस उत्सव के अंत का संकेत है, यानी कि संकेत देता है कि अब गणतंत्र दिवस का उत्सव अंत होगा। जिस प्रकार से आप देखे होंगे, जिस प्रकार से आप देखे होंगे जब मेहमान आते हैं तो मेहमान को क्या किया जाता है, सब कुछ खिलाया जाता है, लेकिन जब उनको जाना होता है तो <laughs> पूड़ी खिलाया जाता है कि भैया आप चले जाओ यहाँ से। आपको संकेत, उनको एक संकेत दे दिया जाता है कि पूड़ी खिला दिया जाता है, अब आप चले जाए, जिसे उत्तर प्रदेश के पूर्वी क्षेत्रों में अथवा बिहार के क्षेत्रों में, इन क्षेत्रों में जैसे लोकल लैंग्वेज में खदुई या खेदुआ कुछ बोला जाता है, यानी पूड़ी खिलाने को। इसका मतलब कि अब भगा दिया जाएगा आपको खिला करके। उसी प्रकार से बीटिंग बीटिंग रिट्रीट होता है, बीटिंग रिट्रीट। बीटिंग रिट्रीट का मतलब कि वो अब अंत होगा, यानी कि अब आयोजन का अंत हो गया है, आयोजन समाप्त किया जा रहा है। ये गणतंत्र दिवस के तीसरे दिन अर्थात उनतीस जनवरी को होता है। यहाँ पर देख रहे हैं बीटिंग रिट्रीट, इसमें सेवा सेना के जवान जो है बैंड बाजा के साथ जो है कि चारों तरफ़ मार्च करते हैं और बैंड बाजा के साथ मार्च करके ये बताते हैं कि अब खत्म हो गया। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं मिसाइल का मार्च है, यहाँ पर देख सकते हैं मिसाइल का मार्च है, यानी कि भारत सरकार के द्वारा, यानी कि <clears throat> भारत की अपनी शक्ति, युद्ध शक्ति दुनिया को दिखाने के लिए, क्योंकि ये सब दुनिया, पूरी दुनिया में देखती है ना, ये जो है कि आयोजन जो है पूरी दुनिया देखती है, ऐसे ही नहीं तीन सौ चार सौ करोड़ खर्च किए जाते हैं, तीन सौ चार सौ करोड़ खर्च होते हैं। इसके पीछे की कहानी है, के पीछे ज़रूरत है, ज़रूरत इसलिए है क्योंकि पूरी दुनिया को दिखाना है कि हम कितने पावरफुल हैं। अब पूरी दुनिया को दिखाने के लिए खर्च तो करना पड़ेगा, इसलिए इतने खर्च होते हैं और इसलिए ये सब कुछ दिखाया जाता है। जो भी पावरफुल साबित करने वाले हथियार होते हैं ये साबित कर सके कि हमारा इंडिया कितना पावरफुल है, हमारी आर्मी, हमारी सेना जो है कितनी पावरफुल है, तो ये सब हथियार उस दिन दिखाए जाते हैं जिससे पूरी दुनिया देख पाए कि हम कितने पावरफुल हैं। तो इस प्रकार से इस प्रकार से आपको गणतंत्र दिवस के संबंध में जो भी जानकारी दे, देने की कोशिश किया हूँ आपको समझ में आएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको सब कुछ समझ में आया होगा। तो अगर Video अच्छी लगे तो Video को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी तक नहीं किया तो कर लें और बेल आइकन को ऑन कर दें। धन्यवाद।